अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बनाना के पील की कुछ प्रॉपर्टीज़ जिनके बारे में कुछ मुझे पहले से पता था और कुछ के बारे में मैं नहीं जानती थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। banana peel को काफ़ी अरसे से यूज़ किया जा रहा है स्किन को नीट एंड क्लीन करने के लिए। स्किन पे अगर किसी भी किस्म के आ, दाने हैं, दाग धब्बे हैं तो स्किन से ये ख़त्म कर देता है रिंकल्स को, डार्क सर्कल्स को आइज़ के गिर्द से, और जो कटी फटी स्किन होती है, ड्राई स्किन होती है, ये उसको भी बहुत ही स्मूथ कर देता है। और उसके और ये स्किन को जो है वो शाइनी करता है। फेस पर banana peel को रब करें और उसे थोड़ी देर के बाद आप वॉश कर लें तो स्किन जो है वो काफ़ी नीट एंड क्लीन लगने लगती है और स्किन पे एक अच्छा सा ग्लो आ जाता है। इसके इसके साथ साथ नेल्स के इर्द गिर्द की जो हमारी स्किन होती है वो बाज़ दफ़ा नेल्स के इर्द गिर्द की जो स्किन होती है वो ड्राई हो के टूटना शुरू हो जाती है, ठीक है, काफ़ी तकलीफ़ होती है। तो उसका ट्रीटमेंट जो है वो आप इस तरह से कर सकते हैं कि banana peel लें, उसे आप अपने नेल्स की जो इर्द गिर्द की स्किन है जो ड्राई हो के ख़राब हो चुकी है उस पर आप अच्छी तरह से रब करें और तकरीबन टेन टू ट्वेंटी मिनट के लिए आप उसे छोड़ दें, ठीक है। उसके बाद आप अपने हाथों को जो है, अपने नेल्स को है वो अच्छी तरह से आप पानी के साथ साफ़ कर लें, धो लें, ठीक है। उसके बाद आप कोई अच्छा सा मॉइस्चराइज़र लगा लें तो आपके हैंड जो हैं वो बहुत ही फ्रेश हो जाएंगे और बहुत स्मूथ दिखेंगे। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि स्किन पे कुछ इस तरह के कट्स वगैरह आ जाते हैं जो जल्दी और आसानी से ठीक नहीं होते। स्किन पे कुछ पिंपल्स, एक्नी इस तरह की होती है कि कोई क्रीम या लोशन वगैरह सूट नहीं करता। सेंसिटिव स्किन हो तो उसके लिए आप किसी भी किस्म की कोई मेडिसिन यूज़ करने से पहले banana peel जो है उसे यूज़ करके देख लें। कुछ दिन आप उसे इस्तेमाल करें अपनी स्किन पे। बाज़ दफ़ा पता ही नहीं चलता कि स्किन पे किसी किस्म की एलर्जी हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, तो उसके लिए भी आप banana peel जो है वो ट्राई कर सकते हैं। सोकर उठने के बाद अगर आंखों पे सूजन फ़ील हो रही है या आंखों के नीचे सर्कल्स हैं, आंखों में जलन फ़ील हो रही है गर्मी की वजह से या किसी भी और वजह से, तो आप banana peel लें। आ, ये एंटीबैक्टीरियल भी होता है तो आप इसे आंखों पे थोड़ी देर के लिए रखें। फिफ्टीन मिनट के बाद आप हटा लें तो आपकी आंखें जो हैं वो काफ़ी अच्छा फ़ील करेंगी, सुकून मिलेगा आंखों को और बहुत फ्रेश फ़ील होगा।
banana peel का ये वाला यूज़ जो है गार्डनिंग के लिए एक बहुत ही अच्छा fertilizer है, इसको सभी जानते होंगे। तो banana peel को यूज़ किया जाता है पानी के साथ मिला के प्लांट्स में उनको fertilizer के तौर पर, जिससे प्लांट्स की ग्रोथ जो है वो बहुत अच्छी हो जाती है। इवन कि वो प्लांट्स, फ्लावरिंग प्लांट्स जिन पे फूल नहीं आ रहे होते तो उन पे फ्लावर्स भी आना स्टार्ट हो जाते हैं। विंटर सीज़न में तो आप banana peel को इस तरह से कट करके प्लांट के जो पॉट्स होते हैं उनमें इसी तरह से भी डाल दें तो वो उनके लिए बेस्ट रहेगा। तो banana peel को आप प्लांट्स के लिए ज़रूर इस्तेमाल करें, इससे प्लांट्स की जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। क्रैक हील्स बहुत ही तकलीफ़ देह होती हैं और देखने में तो बुरी लगती ही हैं, लेकिन उसके साथ साथ चलने फिरने में, में भी बहुत तकलीफ़ का जो है वो बायस बनती हैं। तो उसके लिए आप banana peel जो है, तो उसके लिए आप banana peel के साथ साथ बनाना भी ले लें, उसे मैश करें और एक इस तरह से शॉपिंग बैग शॉपिंग बैग में डालकर आप जो अपने पाँव हैं वो उसके अंदर डाल लें और ट्वेंटी मिनट के लिए आप उसे छोड़ दें। आप वैसे भी पेस्ट बना के भी लगा सकते हैं और उसको हल्का हल्का सा बस आपने रब करना है और अगर थोड़ी देर बाद आप उसे गर्म पानी के साथ अपने वॉश कर लेंगे। वॉश कर लेंगे तो कुछ दिन लगातार इस्तेमाल करने से आपके पाँव जो हैं वो बहुत ही अच्छे हो जाएंगे, क्रैक्स ख़त्म हो जाएंगे, स्किन आपके फीट की जो है वो बहुत ही स्मूथ हो जाएगी। डैंड्रफ हो जाती है बालों में, बच्चों के भी होती है, बड़ों के भी, तो काफ़ी वो भी प्रॉब्लम का बायस बनती है, बाल झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। तो उसके लिए भी banana peel का जो इस्तेमाल है वो काफ़ी हेल्पफुल रहता है। आप सिंपली banana peel लें, उसे आप मैश कर लें, ठीक है, थोड़ा सा साथ बनाना भी आप ऐड कर लें, तो उसे आप अपने बालों की जड़ों में अप्लाई करें और हाफ़ आवर के बाद आप अपने बालों को किसी अच्छे शैम्पू के साथ वॉश कर लें तो बाल आपके बहुत ही अच्छे हो जाएंगे, डैंड्रफ जो है वो ग्रेजुअली कम होना शुरू हो जाएगी और बाल हेल्दी हो जाएंगे। This one is amazing. मुझे तो बहुत लगा जब मैंने ये देखा कि शूज़ को पॉलिश करने के लिए banana peel जो है वो यूज़ किया जाता है। हो सकता है ये उस टाइम पे यूज़ होता हो जब shoe polish ना मिलती होगी, लेकिन ये वाकई बहुत ज़बरदस्त है क्योंकि मैंने ट्राई किया चेक करने के लिए कि ये कितना काम करता है। मैं हैरान रह गई क्योंकि इसके अंदर शायद कुछ इस किस्म का कोई वैक्स होता है या इसके अंदर कोई इस किस्म का कोई मॉइस्चराइज़र होता है कि इससे शूज़ पर अप्लाई करने के बाद वाकई शूज़ जो हैं वो बहुत चमकना स्टार्ट हो जाते हैं। और जो असली लेदर के शूज़ होते हैं उनके लिए तो ये बेस्ट है। तो आप भी ट्राई करके देखिएगा।
जी तो नेक्स्ट है टीथ। येलो टीथ के लिए भी banana peel जो है वो अमेजिंग है। इसके साथ अगर आप बेकिंग सोडा ऐड कर लेते हैं तो ये कमाल की चीज़ बन जाती है। सिंपली आप banana peel लें, उसके ऊपर बेकिंग सोडा डालें और टीथ पे रब करें और वॉश कर लें। तो है ना अमेजिंग सारे ही banana peel के जो मैंने आपके साथ इसकी जो प्रॉपर्टीज़ शेयर की हैं, आप इसे किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो जो मैंने आपके साथ शेयर की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए और डिफरेंट तरीक़ों से banana peel को यूज़ हम किस तरह से कर सकते हैं, तो मेरी इस वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।